जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं केएफसी Big Bash League के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर 29 होने वाला है, जो कि Hobart Hurricanes versus Brisbane Heat के बीच में खेला जाएगा कल सुबह साढ़े दस बजे। तो मैं इसी मैच की पाँच टीम की कॉम्बिनेशन, उसके साथ साथ दोस्तों आपको मैच डिटेल, पिच रिपोर्ट और दोस्तों प्लेयर स्टेटस, उसके साथ की प्लेयर और दोस्तों Playing 11 भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जिसके मदद से आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर सकेंगे और फैंटेसी ऐपों में हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपको जीत मिलने वाला है हेड टू हेड और एसएल और जीएल में। तो जीतना है तो बस आपको पूरे वीडियो को फॉलो करना है, आप इजीली विन कर जाएंगे दोस्तों। तो जो मेरी पांच टीम की कॉम्बिनेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, उसमें से तो एक टीम आपको हेड टू हेड की मिलेगी, जिससे आप हेड टू हेड का मुकाबला जीत पाएंगे। उसको मैं हेड टू हेड का जो टीम होगा उसको मैं लाइव बनाकर दिखाऊंगा। उसके साथ मैं आपको की प्लेयर और प्ले स्टेटस यहीं पे बता दूंगा। उसके साथ दोस्तों एक टीम आपको मैं एसएल की दूंगा, जिसके साथ आप जीत सकते हैं तीन और चार वाले जो कॉन्टेस्ट होते हैं उसको, और साथ ही साथ इस टीम को आप जीएल में भी ट्राई कर पाएंगे। और तीन कॉम्बिनेशन आपको और मिलेगी जिससे आप ग्रैंड लीग जीत पाएंगे। तो पांच कॉम्बिनेशन आपको मिल रही है दोस्तों ग्रैंड लीग जीतने के लिए। तो जीतना है तो बस आपको फॉलो करते जाना है, आप इजीली विन कर जाएंगे। तो चलता हूँ दोस्तों वीडियो के आगे पार्ट पे, सारा कुछ आपको बताऊँगा। उससे पहले अगर दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रही होगी, वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और अगर नॉलेजेबल वीडियो लग रही होगी तो वीडियो को शेयर भी जरूर कर देंगे दोस्तों। तो चलता हूं जो आपको यहाँ पे मिलने वाली है टीम, उसके पहले बात कर लेते हैं मैच रिपोर्ट और पिच रिपोर्ट। तो दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये जो मैच है वो बेलरिव ओवाल में खेला जाएगा, जो कि होबार्ट ह्यूरिकेन्स का होम ग्राउंड है। तो वहाँ पे खेला जाएगा, तो थोड़ा सा होबार्ट ह्यूरिकेन्स को प्रेफरेंस भी रहने वाला है इस मैच में। जो एवरेज स्कोर रहती है वहाँ पे एक सौ पैंसठ रनों की रहती है दोस्तों इस पिच पे, और जो पिच है वो बैटिंग को फेवर करता है। हालांकि दोस्तों विकेट्स भी गिरेंगे, क्योंकि टी ट्वेंटी का माहौल थोड़ा जानते हैं कि अब गर्मा गर्मी वाला होता है और सभी प्लेयर मारने के चक्कर में आउट जरूर होते हैं, तो विकेट्स भी गिरेंगे और आपको रन भी बनते हुए दिख जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे ब्रोकन क्लाउड रहेगी, थोड़ी सी बादल हो सकती है, बट वेदर ठीक रहेगा, बारिश नहीं होगी। और दोस्तों यहाँ पे पेसर को सपोर्ट 80% का है और स्पिनर को 20% का मात्र सपोर्ट है, क्योंकि दोस्तों पेसर बॉलर ज़्यादा हैं सारे सारे प्लेयरों में, मतलब सारे मैचों में रहते हैं दोस्तों, जो कि आपके होबार्ट ह्यूरिकेन्स और ब्रिस्बेन हीट है, उनके तरफ से जितने भी हैं सारे पेसर ही हैं, एक आध और दो स्पिनर आपको देखेंगे तो उनको आप ट्राई कर लीजिएगा। तो ये पूरी पिच की कहानी थी। अब चलते हैं दोस्तों टीम की कहानी के बात कर लेते हैं। तो दोस्तों होबार्ट ह्यूरिकेन्स रिसेंट के पांच मुकाबले में तीन मुकाबले लगातार विन कर कर आ रहा है, तो इनकी आत्मविश्वास चरम सीमा पे होगी दोस्तों, और प्लेयरों पे कॉन्फिडेंस बहुत ही ज़्यादा होगा। और दो मुकाबले लॉस किया वो पिछले पिछले के, मतलब ये तीन मुकाबले से पहले का है।
और दोस्तों होबार्ट ह्यूरिकेन्स की बात मतलब ब्रिस्बेन हीट की बात करें तो ये रिसेंट के पाँच मुकाबले में मात्र दो ही मुकाबला जीता है और तीन मुकाबले लॉस किया है। रिसेंट के दोनों ही मुकाबले ये हार कर आ रहा है। तो ब्रिस्बेन हीट थोड़ी सी यहाँ पे आत्मविश्वास से लैस मतलब कम होगी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको थोड़ा सा होबार्ट ह्यूरिकेन्स को प्रेफरेंस करना है क्योंकि इनका होम ग्राउंड भी है ये। तो ये पूरी बातें थी मैच की। अब चलते हैं मैच के मतलब टीमों के तरफ जिसको आप लगाना है और जीत पाएंगे। तो दोस्तों मैं पहला टीम यहाँ पे बनाकर दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों Playing 11 में तो ये चारों ऑप्शन आपके रहेंगे जो आपको मैच खेलेंगे, लेकिन दोस्तों आपको दो ही ऑप्शन में रख रहा हूं जो कि मैथ्यू वेड और मैक डॉर्मेट है। आप दोस्तों डकेट के साथ भी जा सकते हैं। देख रहे हैं सेवेंटी सिक्स परसेंट लोग अपने टीम में इनको रखे हैं, लेकिन दोस्तों मैं अपने हेड टू हेड के टीम में इनको नहीं रख रहा हूं। इनके जगह पर एक बॉलर्स मैं ज़्यादा खिलाऊंगा। अब चलते हैं दोस्तों बैटिंग के सेक्शन में। तो बैटिंग के सेक्शन में भी आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। हालांकि दोस्तों तीन ऑप्शन मैं रख रहा हूँ, क्रिसलिन, हैजलेट और दोस्तों टिम डेविड को। आप यहाँ पर दोस्तों चेंजेस भी कर सकते हैं। टिम कूपर को दोस्तों आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है। पीटर हैंड्सकॉम को भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना है। सी जेवल शायद ही खेलेंगे, मुझे लगता है ये नहीं खेलेंगे दोस्तों। इनके जगह एच ब्रुक खेलेंगे, जो खेलेंगे तो आप इनको ग्रैंड लीग में रखेंगे और एम बरियंट आपको खेलते हुए दिखेंगे, जिनको आपको एसएल और ग्रैंड लीग में रखना है दोस्तों। हेड टू हेड की बात करें मतलब ऑलराउंडर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, जो कि दोस्तों जेबलेजी और डाजी शॉट। इन दोनों को कोई भी लीग में आप ना ही छोड़े तो अच्छा रहेगा। दोनों ही दोस्तों फॉर्म में है और अच्छे प्लेयर हैं, दोनों ही बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही कर पाते हैं, तो अच्छे प्लेयर हैं और अच्छे फॉर्म में है, तो इनको ना ही छोड़े। और इस मैच में भी आपके की प्लेयर रहने वाले हैं ये दोनों दोस्तों। जैक वेदरमूथ अगर खेलेंगे तो आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं, तो अभी इनको लेकर मैं टीम नहीं बनाई हूँ। अगर खेलेंगे तो इनको आप रख सकते हैं ग्रैंड लीग के टीम में और एसएल की टीमों में भी रख सकते हैं। जे थॉम्सन दोस्तों आपको इनको ग्रैंड ही लीग में रखना है, एसएल में इनकी जगह नहीं बनती है। और बॉलिंग के सेक्शन में दोस्तों आपको बहुत ही सारे ऑप्शन दिखेंगे, आप बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर कन्फ्यूजन दूर करके कुछ अच्छे प्लेयरों को रखा हूँ जो कम परसेंटेज वाले भी हैं, ज़्यादा परसेंटेज वाले भी हैं, अच्छे प्लेयर हैं, बैलेंस प्लेयर हैं। तो दोस्तों मार्क स्टेक्टी जो कि अच्छे फॉर्म से गुजर रहे हैं, इनको आप मैंने रखा है। रैली मैड्रिड की बात करें तो ये भी फॉर्म में है, तो इनको भी आप रख सकते हैं अपने हेड टू हेड के मुकाबले में, लेकिन मैं इनको नहीं रख रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैं रख रहा हूँ एस बर्लेट को, टी रॉगर को रख रहा हूँ दोस्तों और नितिन एनलेस को रख रहा हूँ। आपके पास ऑप्शंस की कमी नहीं रहेगी, आप रख सकते हैं। इस मैच में लबी साने खेलते हुए आपको दिखेंगे, यहाँ पे कुनिमन दिखेंगे दोस्तों और यहाँ पे मुजीबुर रहमान भी आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। तो आपके पास ऑप्शन ढेर सारा रहेगा। टीम प्रीव्यू करेंगे दोस्तों तो टीम इसका कुछ ऐसी लगेगी। और जहाँ पे दोस्तों मैंने कप्तान बहुत ही अतरंगी बनाया है, जे ब्लेजी को बनाया है और वाइस कप्तान दोस्तों मैंने मैक डॉर्मेट को बनाया है। अगर जो आपके अपोनेंट जो भिड़ेंगे वो एज यूजुअल तो कप्तान तो मैक डॉर्मेट को ही बनाएंगे और दोस्तों वाइस कप्तान डार्जी शॉर्ट्स या फिर क्रिसलिन को बना सकते हैं या फिर मैथ्यू वेड को भी बना सकते हैं आपके अपोनेंट। लेकिन दोस्तों मैंने जे ब्लेजी को कप्तान बनाकर दिया है और वाइस कप्तान मैंने मैक डॉर्मेट को बनाकर दिया है। मुझे लगता है मैक डॉर्मेट इट इस मैच में नहीं चलेंगे, इसलिए मैं दोस्तों इनको वाइस कप्तान बनाया हूँ। यहाँ पे दोस्तों इस मैच में जो की प्लेयर रहने वाले हैं आपके यहाँ पे दोस्तों क्रिसलिन रहने वाले हैं, मैथ्यू वेड, डार्जी शॉर्ट्स, ब्लेजी और ये चारों बॉलर इस मैच में की प्लेयर आपके रहने वाले हैं, जिनको आप की प्लेयर के तौर पे ट्राई कर सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी हेड टू हेड की टीम थी, इसको आप हेड टू हेड में लगा दें, आप इजीली विन कर जाएंगे और साथ ही साथ दोस्तों इस टीम को आप ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर पाएंगे। अब चलते हैं दोस्तों दूसरी टीम की तरफ जिसको आपको लगानी है एसएल में, वो दूसरी टीम की तरफ चले दोस्तों। एक सेकेंड लोडिंग ले रहा है। ये मेरी दूसरी टीम है दोस्तों जिसको मैंने एसएल के लिए डिज़ाइन किया है, जहां पे आप इस टीम को तीन और चार वाले जो कॉन्टेस्ट होते हैं वहां पे इस टीम को लगाएंगे तो आपको इजीली विन होने की चांसेस है। यहाँ पे मैंने डार्जी शॉट्स को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने बर्लेट को बनाया है। वाइस कप्तान अगर चेंज करना चाहेंगे तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आपके पास है नेथन एलिस और दोस्तों रैली मैड्रिड भी आपके पास ऑप्शन में है। हालांकि दोस्तों ये टीम भी परफेक्ट है, इस टीम में थोड़े अच्छे प्लेयर भी है और थोड़े दोस्तों बहुत ही रेयर रखने वाले प्लेयर हैं, जैसे कि टीम डेविड है और दोस्तों एम बरियंट है। तो आपके पास ऐसा प्लेयर है जो उसको कम लोग अपनी टीम में रखेंगे। हालांकि दोस्तों काम के प्लेयर तो है ही, तो आप इनको रख सकते हैं। तो ये टीम आपको कहाँ लगानी है, मिनी जीएल में, जहाँ पे आप इजीली विन कर पाएंगे और साथ ही साथ इसको जीएल में भी ट्राई कर लेंगे। अब चलते हैं दोस्तों तीन टीम और दिखाऊंगा जिसको सिर्फ आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करनी है। अगर एसएल में ट्राई करना चाहेंगे तो आपके लिए बेस्ट हो सकता है अगर ये टीम चलेगी तो, और मेन प्लेयर नहीं चलेंगे तो ये सारे टीम आपको इजीली विन करवा देंगे। ये टीम में देख पा रहे हैं दोस्तों बॉलर का ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा है। इसमें देख पा रहे हैं दोस्तों सात बॉलिंग के ऑप्शन है और मात्र छः ही बैटिंग के ऑप्शन है, पूरे के पूरे दोनों ही टीमों को मिलाकर। अगर यहाँ पे बॉलिंग अच्छी खासी होगी तो ये टीम आपको सारी के सारी विकेट्स आपको देकर जाएगी, क्योंकि सारे बॉलर्स आपके पास है दोस्तों। लमी छाने हैं आपके पास, टी रॉगर है आपके पास, नितिन इंग्लिश भी है, कोनिमन है, स्टेक्टी है और दोस्तों डार्जी शॉर्ट्स भी है और जे थॉम्सन भी हैं। तो बहुत ही अच्छी टीम है अगर बॉलिंग के लिहाज से देखा जाए तो। तो अगर बॉलिंग चलेगी तो ये टीम आपको इजीली विन करवा देगी और दोस्तों अगर यहाँ पे होबार्ट ह्यूरिकेन्स की टीम भी चलेगी तो ये टीम आपको इजीली विन करवा देगी। तो चेंजेस आपके ऊपर है, चेंजेस कर सकते हैं या फिर बिना चेंजेस के भी जा सकते हैं। ये टीम आपको इजीली विन करवा देगी। कप्तान और वाइस कप्तान थोड़े रिस्की जरूर है लेकिन फ़ायदेमंद है। अब चलते हैं दोस्तों चौथी टीम की तरफ। तो ये मेरी चौथी टीम है जहाँ पे मैंने रिस्क लेते हुए सैम बर्लेट हैजलेट को मैंने वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे दोस्तों मैंने नितिन इंग्लिश को रखा है। तीन बॉलिंग के सेक्शन इधर भी है और तीन बॉलिंग के ऑप्शन इधर भी है, तो आपके पास ऑप्शन की कमी नहीं है, आप किन्हीं और को भी ट्राई कर सकते हैं वाइस कप्तान, जैसे कि दोस्तों मुजीबुर रहमान, मार्क एक्सटेक्टी है और यहाँ पे बर्लेट है। लेकिन दोस्तों अगर सेम टीम से जाना चाहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, सेम टीम भी आपको ईजिली विन करवा देगा। तो नया साल है, आपको ज़रूर जीतना है पहले दिन, तो पहले दिन आपका यहाँ पे जीत से स्वागत होगा, ये मेरी गारंटी है। अब आखिरी टीम की तरफ चले दोस्तों, ये मेरी आखिरी टीम थी जहाँ पे मैंने रेली मैड्रिड को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने कोनिमन को बनाया है। यहाँ पे देख पा रहे हो दोस्तों तीन बॉलिंग के इधर बैटिंग के सेक्शन है और यहाँ पे दो आपके बैटिंग के सेक्शन इधर के हैं। तो ये टीम भी थोड़ी सी आउट ऑफ द वे है और यूनिक टीम है, अच्छी टीम है और अच्छी यहाँ पे प्लेयर्स की यहाँ पे कॉम्बिनेशन है। तो इस टीम को भी जरूर लगाएं दोस्तों, आप इजीली विन कर जाएंगे। तो ये मेरी पांचों की पांचों टीम कंप्लीट होती है, पांचों टीमों को आपको लगा लेना है, आप इजीली विन कर जाएंगे दोस्तों। तो ये पहला मुकाबला कल का है, दूसरा मुकाबले में वीडियो थोड़ी देर में अपलोड कर दी जाएगी, उसको भी आप जरूर आके जाके देखेंगे। तो वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेंगे दोस्तों, और इनमें से कोई चेंजेस होगी तो मैं अपडेट आपको टेलीग्राम पे कर दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।